कि 2014 में जो हिंदुस्तान के नागरीकों ने सोचा वही मुरेशिस के नागरीकों ने सोचा हुआ हिंदुस्तान के नागरीकों ने तीस साल के बाद एक पूर्ण बहुमत वाली स्थीर सरकार बनाई मुरेशिस के लोगों ने भी पूर्ण बहुमत वाली स्थीर सरकार दी दुनिया को हिंदुस्तान के पहचान होगी, कि दुनिया के लिए जो मजदूर था, जिसे खेतों से उठा करके ले लाया गया था, जबरन लाया गया था, वो भी अगर जीजान से जुड़ जाता है, तो आपने आप धर्ती पर स्वर्ख खड़ा कर देता है, ये काम आपने कि किया है, और इसलिए एक हिंदुस्तानी के नाते, गर्म महसुस करता हूँ, और आपको नमन करता हूँ, आपको अभिननन करता हूँ, आपके पुर्वजों को प्रणाम करता हूँ, दुनिया को यूथफूल मैन पावर के आवशक्ता रहने वाली है, हुमन रिसोर्स के आवशक्ता रहने वाली है, भारत आज उस दिशा में आगे बढ़ना चाहता है, कि आने वाले दिनों में विश्व को जो इस मानव शक्ती के आवशक्ता है, हम भारत में ऐसी मानव शक्ती तैयार करें, जो जगत में जहां जिसकी ज़रुत हो, उसका पूरा करने के लिए, हमारे पास वो कभीलियत हो, वो हुनर हो, वो सामर्त हो, और इसलिए, स्कील देवलप्मेंट, एक मिशन बोर्ट ने हमने आरंब किया है.